Hello students, welcome back to Talent Scout Academy. आज की वीडियो में हम टेंथ क्लास मैथमेटिक्स चैप्टर नंबर सेवन के एक्सरसाइज 7.1 के पार्ट टू को सॉल्व करेंगे। इसके part 1 में हमने इसके एक से लेकर पाँच तक के क्वेश्चनों को सॉल्व किया। अगर आपने इसके part 1 वीडियो को नहीं देखा तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। पार्ट टू में हम इसके क्वेश्चन नंबर सेवन, एट, नाइन और टेन को सॉल्व करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन्थ क्वेश्चन है हमारे पास, find the point on x axis which is equidistance from two minus five and minus two nine. हमें एक्स एक्सिस पे एक ऐसा पॉइंट फाइंड आउट करना है जो पॉइंट टू माइनस फाइव और माइनस टू और नाइन से इक्वल डिस्टेंस पर हो। तो हम मान के चलते हैं ये पॉइंट ए, पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स हम मान लेते हैं two minus five, point B के कोऑर्डिनेट्स को मान लेते हैं माइनस टू और नाइन। हम एक्स एक्सिस पे एक पॉइंट पी मान लेते हैं क्योंकि पी एक्स एक्सिस पे है, एक्स एक्सिस पे पी है तो वाई की वैल्यू क्या होगी, जीरो, यानी कि वाई कोऑर्डिनेट्स हमारा जीरो होगा। अगर वाई एक्सिस पे है तो एक्स कोऑर्डिनेट्स हमारा जीरो होगा। तो हम मान लेते हैं कि एक्स एक्सिस पे वो पॉइंट पी है, तो पी के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे एक्स और जीरो, क्योंकि ये एक्स एक्सिस पे है तो वाई की वैल्यू क्या होगी, जीरो। क्वेश्चन में बोला गया कि एक्स एक्सिस पे जो पॉइंट है वो पॉइंट ए और बी से इक्वल डिस्टेंस पे, इसको हमने लेट किया ए और इसको लेट किया हमने बी, तो पी ए और पी बी का डिस्टेंस इक्वल है। तो हमें यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना है, यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला। हमें डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना है। Distance formula x two minus x one whole square, y two minus y one और इसका होल स्क्वायर। तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना हमें, क्योंकि इसने बोला पी एक्सिस पर ये जो पॉइंट है पी ए और बी से इक्वल डिस्टेंस पर है, तो पी ए और पी बी का डिस्टेंस इक्वल होगा। तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करेंगे तो पी ए का डिस्टेंस और पी बी का डिस्टेंस ये आपस में इक्वल होगा। तो सबसे पहले देखिए पी ए का डिस्टेंस निकालते हैं, तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करेंगे। Distance formula x two minus x one, x two minus x one whole square, y two minus y one, y two हमारे पास जीरो माइनस और ये माइनस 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 हमारा प्लस हो जाएगा, y two minus y one whole square. इसी तरीके से पी बी के बीच का डिस्टेंस निकालना है, x two minus x one, x two हमारे पास एक्स है माइनस एक्स टू, ये भी माइनस और ये भी minus, minus minus plus, x two minus x one plus y two minus y one.
अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए। यहाँ पे आइडेंटिटी लगेगी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यहाँ पे आप आइडेंटिटी लगा दिए, ये हो जाएगा A square plus B square minus two A B, zero five, five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव इक्वल टू, यहाँ पे डिस्टेंस, यहाँ पे आइडेंटिटी लगेगी ए प्लस बी का होल स्क्वायर, आइडेंटिटी लगाई यहाँ पर A square plus B square plus two A B, nine का स्क्वायर एटी वन, हमारे पास ये आएगा एक्स स्क्वायर माइनस का four x, twenty five plus four plus में twenty nine, x square plus का फोर एक्स प्लस में एटी फाइव। अब हमें यहाँ पे एक्स एक्सिस पे पॉइंट निकालना है, तो इस रूट को हटाने के लिए हमें टेकिंग स्क्वायर बोथ साइड, दोनों तरफ हमें स्क्वायर लेना होगा। तो लेते हैं यहाँ पर हम टेकिंग स्क्वायर बोथ साइड्स। जब हम दोनों तरफ स्क्वायर करते हैं तो रूट का स्क्वायर से रूट कट जाता है, तो इसका स्क्वायर करने पे ही रूट कट जाएंगे। तो यहाँ पे आएगा एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस का ट्वेंटी नाइन, एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस का एटी फाइव। एक्स एक्स को आप एक तरफ कर लीजिए, एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स, ये एक्स इस तरफ आएगा माइनस एक्स स्क्वायर, ये माइनस का four x square equal to में एटी फाइव, ट्वेंटी नाइन को उस तरफ ले जाइए माइनस का ट्वेंटी नाइन। अब इसको आप सॉल्व कीजिए, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, माइनस का फोर एक्स माइनस का फोर एक्स माइनस का eight x equal to eighty five में से ट्वेंटी नाइन जाएंगे, पंद्रह में से नौ छः, सात में से दो हो गया, तो यहाँ पे बचेंगे हमारे पास फिफ्टी सिक्स। तो हमारे पास ये आ गया minus eight x equal to fifty six, x की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टी सिक्स अपॉन में माइनस का आठ और एक्स इक्वल टू माइनस का सेवन। तो इस तरीके से हमारे पास एक्स एक्सिस पे जो पॉइंट हमने पी माना था उसके कोऑर्डिनेट्स हमने माने थे एक्स और जीरो, तो हमारे पास कोऑर्डिनेट्स आ गए माइनस सेवन और जीरो, क्योंकि एक्स की वैल्यू आई है माइनस सेवन। तो क्वेश्चन में ये बोला गया था कि एक्स एक्सिस पे एक ऐसा पॉइंट लेना, एक्स एक्सिस पे तो वाई के कोऑर्डिनेट्स को हम जीरो मानते हैं, तो हमने माना एक्स एक्सिस पे वो पॉइंट पी है, तो वाई के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास जीरो हो गए, एक्स और जीरो पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स आ गए। इसको हमने लेट ए माना और इसको हमने बी माना। According to question P A और पी बी का डिस्टेंस इक्वल है, तो पी ए और पी बी का डिस्टेंस इक्वल है, तो हमने डिस्टेंस फॉर्मूला यूज किया और एक्स की वैल्यू निकाल ली। इस तरीके से एक्स एक्सिस पे जो पॉइंट है वो हमारा है माइनस सेवन और जीरो, जो ए और बी से इक्वल डिस्टेंस पे होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, ये कह रहा है find the value y for which the distance between the point P and Q is ten unit.
हमें y की वैल्यू निकालनी है। हमें गिवन है p और q के बीच का जो डिस्टेंस है वो है 10 यूनिट, यानी कि p और q इन दोनों के बीच डिस्टेंस है हमारे पास 10 यूनिट। तो हमें y की वैल्यू निकालनी है। इसमें भी हमें डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। P के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास दो माइनस तीन और Q के कोऑर्डिनेट्स है 10 और y, और P और Q के बीच का डिस्टेंस है 10 यूनिट। तो हमें डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना पड़ेगा <clears throat> यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला। तो हमें डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना है। डिस्टेंस फॉर्मूला पी क्यू के बीच का डिस्टेंस, डिस्टेंस फॉर्मूला होता है x two minus x one whole square, y two minus y one और इसका होल स्क्वायर। पी और क्यू इनके बीच का डिस्टेंस हमें दिया हुआ है 10 यूनिट, हम यहाँ पे लिखेंगे 10। ये हमारे पास एक्स टू, ये एक्स वन, एक्स टू हमारे पास 10 है, एक्स वन हमारे पास 2 है, इसका होल स्क्वायर प्लस में y two minus y one, y two y है माइनस वाई वन माइनस है, ये माइनस और ये माइनस, माइनस माइनस हमारे पास प्लस का होल स्क्वायर। ये हमारे पास आ गया 10, 10 में से 2 तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास 8 का स्क्वायर प्लस में यहाँ पे आइडेंटिटी लगेगी ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसकी आइडेंटिटी है A square plus B square plus में टू ए बी। अब हमारे पास यहाँ पे 10, 8 का स्क्वायर होता है 64 plus y square plus nine plus में सिक्स वाई, 10 ये हमारे पास आ गया y square plus six y, sixty four और नाइन, ये हमारा आ जाएगा 73। अब हमें यहाँ से रूट हटाना है। रूट हटाने के लिए हमें स्क्वायर करना पड़ेगा, तो हमें लेना पड़ेगा दोनों तरफ स्क्वायर। तो taking square both sides, taking square both sides. जब हम 10 का स्क्वायर करेंगे, 10 का स्क्वायर होता है 100 और रूट का स्क्वायर करते हैं तो रूट हम कट जाता है, रूट का स्क्वायर से रूट कट जाएगा तो हमारे पास क्या बचेगा यहाँ पे y square plus six y plus seventy three. इस तरीके से यहाँ पे हमारे पे बचा one y square six y plus seventy three, hundred को आप इस तरफ ले जाइए, माइनस का हंड्रेड इक्वल टू में बचेगा हमारे पास जीरो। ये हमारे पास आ गया y square plus six y minus twenty seven equal to zero. तो इस तरीके से हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व कीजिए, मल्टीप्लाई करने पे 27 और माइनस करने पे सिक्स वाई, तो ये हमारे पास आ जाएगा y square plus nine y minus three y minus twenty seven equal to zero. ये इसके फैक्टर हो गए।
y आप कॉमन ले लीजिए, y इसको डिवाइड करेगा y प्लस y नाइन को डिवाइड करेगा तो केवल नाइन। थ्री आप कॉमन ले लीजिए, थ्री वाई को थ्री वाई को डिवाइड करेगा y, ये माइनस ये minus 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 plus three nine the twenty seven. तो हमारे पास फैक्टर आ गया y प्लस में नाइन और y minus three equal to zero. Y plus में नाइन और y माइनस में थ्री हमारे पास फैक्टर आ गया। हमें y की वैल्यू निकालनी है तो हमारे पास y प्लस में नाइन, ये हमारे पास जीरो और y माइनस थ्री और ये हमारे पास जीरो। हमारे पास फैक्टर आए तो y प्लस में नाइन और y माइनस में थ्री। तो यहाँ पे y की वैल्यू आ गई माइनस नाइन और यहाँ पे y की वैल्यू आ गई यहाँ पर थ्री। तो इस तरीके से जो वैल्यू होगी y की वो होगी माइनस नाइन और थ्री। तो यहाँ पे y की वैल्यू होगी माइनस नाइन और थ्री। तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए, ये कह रहा है if Q is equidistance from the P and R, find the value of X, also find the distance Q R and P R. इसमें बोला गया है Q P और R से इक्वल डिस्टेंस पे है, P R P और R Q से इक्वल डिस्टेंस पे है। Q के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास जीरो वन, P के कोऑर्डिनेट्स फाइव माइनस थ्री और R के कोऑर्डिनेट्स है एक्स और छः। अगर Q P और R से इक्वल डिस्टेंस पे है तो हमें यहाँ पे X की वैल्यू निकालनी है और इसके साथ साथ जब X की वैल्यू फाइंड आउट हो जाए तो हमें Q R, Q R के बीच का डिस्टेंस निकालना है और इसके साथ हमें पी आर के बीच का डिस्टेंस निकालना है। तो सबसे पहले जो गिवन है हमें ये बोला गया कि क्यू पी और क्यू आर ये दोनों इक्वल डिस्टेंस पे है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करते हैं। Using distance formula, using distance formula, distance formula हमारा X two X one whole square, Y two Y one और इसका होल स्क्वायर। तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना है, क्यू पी के बीच का डिस्टेंस और क्यू आर के बीच का डिस्टेंस, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस इक्वल है, तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करते हैं। क्यू पी के बीच का डिस्टेंस, क्यू पी के बीच का डिस्टेंस यानी कि एक्स टू हमारे पास पाँच और X one zero, five minus zero ये whole square, Y two minus Y one, Y two minus three, Y one minus one, ये इसका होल स्क्वायर। इसी तरीके से क्यू आर के बीच का distance X two minus X one, X two minus X one, ये इसका whole square, Y two minus Y one, six minus one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे फाइव का square twenty five plus minus three और माइनस वन, माइनस का फोर, माइनस फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, ये प्लस का sixteen, X minus zero X, X का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर आ जाएगा, प्लस सिक्स में से वन फाइव, फाइव का स्क्वायर आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फाइव। तो इस तरीके से हमारे पास आ गया।
ये हो गया हमारे पास 41 और ये हमारे पास आ गया एक्स स्क्वायर प्लस में 25। अब हमें इसका रूट हटाना है तो हमें दोनों तरफ स्क्वायर लेना पड़ेगा, तो लिखेंगे taking square both sides, taking square both sides, दोनों तरफ हम स्क्वायर लेते हैं। स्क्वायर लेने पे दोनों के स्क्वायर रूट कट जाएंगे, तो यहाँ पे बचेगा 41 और यहाँ हमारे पास आएगा एक्स स्क्वायर प्लस में 25। और हमें x की वैल्यू निकालनी है तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा 41 माइनस 25, 25 को इस तरफ ले जाइए तो यहाँ पे बचेगा एक्स स्क्वायर इक्वल टू यहाँ पर अब बचा 16 और x की वैल्यू हमारे पास आएगी प्लस माइनस रूट में 16, तो x की वैल्यू हमारे पास आएगी प्लस माइनस 4, यानी कि x हमारे पास आ गया प्लस का 4 और माइनस का 4। तो इस तरीके से हमें x की जो वैल्यू मिली है, दो वैल्यू मिली है, एक प्लस का 4 मिला है और एक माइनस का 4 मिला है। अब हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करने के बाद बोला गया है Q R, Q R, Q R के बीच का डिस्टेंस निकालना है और पी आर के बीच का डिस्टेंस, पी और आर के बीच का डिस्टेंस हमें फाइंड आउट करना है। अब हमें x की वैल्यू माइनस फोर और फोर है, तो हमारे पास r की वैल्यू when अगर हम when x की वैल्यू 4 लेते हैं तो r क्या हो जाएगा हमारे पास 4 और 6। तो हमें क्यू आर के बीच का डिस्टेंस निकालना है और पी आर, तो क्यू आर का डिस्टेंस निकालते हैं। Q R distance formula use करेंगे, X two minus X one, X two minus X one, Y two minus Y one, Y two minus Y one. तो क्यू आर के बीच का डिस्टेंस हमारे पास आ जाएगा 4 का स्क्वायर हो गया 16 प्लस 5 का स्क्वायर 25, 6 में से एक गया 5, तो क्यू आर हमारे पास आ जाएगा रूट में 45। ये तो हमारे पास आ गया क्यू आर। इसी तरीके से हमें पी आर के बीच का डिस्टेंस निकालना है, तो और पी आर के बीच का डिस्टेंस निकालते हैं तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना है, X two X one four minus five का whole square, Y two Y one six minus Y two Y one, Y one minus का ये माइनस और ये माइनस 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 प्लस ये इसका होल स्क्वायर। तो पी आर हमारे पास आ गया माइनस वन का स्क्वायर वन, नाइन का स्क्वायर एटी वन। तो पी आर के बीच का जो डिस्टेंस आ गया वो हमारे पास आ गया 82। तो इस तरीके से क्यू आर हमारे पास आया रूट फोर्टी वन और पी आर के बीच का डिस्टेंस आ गया रूट एटी टू यूनिट। इसी तरीके से x की वैल्यू क्योंकि हमारे पास 2 आई थी तो अब हम x की वैल्यू माइनस फोर लेते हैं। अब x की वैल्यू माइनस फोर लेते हैं तो q, p और r इनके बीच का डिस्टेंस इक्वल था, तो अब हमें r आर एक्स की वैल्यू माइनस फोर और ये सिक्स, क्यू की वैल्यू थी जीरो वन और पी की वैल्यू थी माइनस फाइव माइनस थ्री। क्योंकि हमारे पास x की वैल्यू दो आई थी तो x की वैल्यू दोनों को हमें पुट करके रखना है। पहले हमने x की जगह प्लस का फोर रखा, अब हम x की जगह माइनस का फोर रखेंगे और डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करते हैं। अब डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करते हैं, जब हमने x माइनस फोर रखा तो क्यू आर के बीच का distance x two minus x one, x two minus x one का होल स्क्वायर, इसी तरीके से y two minus y one का होल स्क्वायर। ये हमारे पास क्यू आर की वैल्यू आ गई माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो क्यू आर की वैल्यू हमारे पास आ गई रूट में फोर्टी वन। इसी तरीके से हम पी आर की वैल्यू निकालते हैं, तो P R distance formula use करेंगे, x two minus x one, x two minus का फोर और minus five, y two six, y one minus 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 plus और ये इसका whole square. P R minus four minus five nine, nine का स्क्वायर एट्टी वन, नाइन का स्क्वायर यहाँ पे भी एट्टी वन, तो पी आर की वैल्यू हमारे पास आ गई रूट वन सिक्सटी टू। तो क्यू आर की वैल्यू रूट फोर्टी वन और पी आर की value root one sixty two, so Q R, Q R की वैल्यू रूट फोर्टी वन और पी आर की वैल्यू हमारे पास आ गई रूट सिक्सटी वन। आप इसके फैक्टर कर सकते हैं, फैक्टर में आप लिखेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा नाइन रूट टू। तो इस तरीके से जब x की वैल्यू हमारे पास फोर थी तो इनके बीच का डिस्टेंस रूट फोर्टी वन और एटी टू आ रहा है, और जब और जब x की वैल्यू माइनस फोर रखते हैं तो हमारे पास क्यू आर का डिस्टेंस रूट फोर्टी वन आ जाता है और पी आर का डिस्टेंस वन सिक्सटी टू और नाइन रूट टू आ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में बोला गया है find the relation between x and y such that the point x y is equidistance from the point three six and minus three four। यानी कि x और y ये वाला पॉइंट थ्री सिक्स और माइनस थ्री फोर से अगर इक्वल डिस्टेंस पे हो तो हमें x और y की वैल्यू, सॉरी x और y के बीच हमें रिलेशन निकालना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेट कर लेते हैं, let coordinates, coordinates of point P, इसको हम पॉइंट P मान लेते हैं, पॉइंट P x और y, थ्री सिक्स को हम A मान लेते हैं और पॉइंट B के कोऑर्डिनेट्स हम मान लेते हैं माइनस थ्री और फोर। क्वेश्चन में बोला गया है कि पी ए और पी बी के बीच डिस्टेंस इक्वल है, पी ए और पी बी के बीच हमारे पास डिस्टेंस इक्वल है, तो हमें डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना है। पी ए के बीच डिस्टेंस निकालना है तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना है पी ए। डिस्टेंस फॉर्मूले में x two minus x one, x two minus x one का होल स्क्वायर, इसी तरीके से y two minus y one, y two minus y one का होल स्क्वायर।
आगे चलते हैं। अब हमें पी बी के बीच डिस्टेंस निकालना है, तो x two minus x one, x two minus x one, ये भी माइनस है तो माइनस माइनस हमारे पास प्लस, ये इसका होल स्क्वायर। इसी तरीके से y two minus y one, y two minus y one का होल स्क्वायर। यहाँ पे आप आइडेंटिटी लगा लिए, A square B square minus two A B, A minus B का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लगाई। यहाँ पर आ जाएगा हमारा A square plus B square minus two A B. इसी तरीके से यहाँ पे आइडेंटिटी लगाइए, A square plus B square minus two A B. इधर आ जाइए, इधर भी ए प्लस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लगेगी, तो यहाँ पर हमारी आइडेंटिटी की A square plus B square plus two A B. यहाँ पर आइडेंटिटी लगाएंगे तो A square plus B square minus two A B. दोनों का स्क्वायर रूट बोथ साइड्स है, तो यहाँ पे आप स्क्वायर रूट हटा सकते हैं। स्क्वायर रूट हटाने के लिए आप यहाँ पे दोनों तरफ स्क्वायर लीजिए, तो taking square both sides, taking square both sides, आप दोनों तरफ स्क्वायर कर लीजिए। स्क्वायर करने पे ये स्क्वायर रूट कट जाएगा, तो यहाँ बचेगा हमारे पास एक्स स्क्वायर, ये हमारे पास बचा वाई स्क्वायर, ये माइनस का सिक्स एक्स, ये माइनस का ट्वेल्व वाई, थर्टी सिक्स और प्लस नाइन, ये हमारा आ गया फोर्टी फाइव। इसी तरीके से हमारे पास यहाँ पे एक्स स्क्वायर, ये प्लस का वाई स्क्वायर, ये प्लस का सिक्स एक्स माइनस का eight y, nine plus sixteen, ये हमारे पास आ गया ट्वेंटी फाइव। अब देखिए यहाँ बीच में इक्वल टू का निशान है, अगर बीच में इक्वल टू का निशान हो और दोनों तरफ एक जैसे नंबर्स हो या एक जैसे वेरिएबल हो और उनके साइन भी एक जैसे हो तो कट जाते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी हमारे पास एक्स स्क्वायर है, ये कट गया। यहाँ पे हमें वाई स्क्वायर मिल रहा है, यहाँ भी हमें वाई स्क्वायर मिल रहा है। अब देखिए यहाँ माइनस का सिक्स एक्स है, ये प्लस का सिक्स एक्स है, साइन अपोजिट है तो ये इक्वल टू के बीच में तो ये कटेंगे नहीं। आप क्या करना हमें यहाँ पे माइनस का सिक्स एक्स माइनस का ट्वेल्व वाई प्लस का फोर्टी फाइव, यहाँ बचा हमारे पास six y minus eight y plus का ट्वेंटी फाइव। अब सारी वैल्यू आप यहाँ पे लेकर आ जाइए, minus six y minus twelve y plus forty five, six y को इस तरफ, सिक्स एक्स को इस तरफ लाएंगे माइनस का, ये माइनस है तो इस तरफ आने पे ये प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का ट्वेंटी फाइव इक्वल टू में हमारे पास बचेगा जीरो। ये माइनस सिक्स एक्स और माइनस सिक्स एक्स, ये हमारे पास आ गया माइनस का ट्वेल्व एक्स हो गया, ये माइनस वाई और ये प्लस का वाई, तो बारह में से आठ गए तो माइनस का चार वाई बचेगा, पैंतालीस में से पच्चीस गए तो प्लस का बीस बचेगा, ये हमारे पास इक्वल टू जीरो। देखिए चार इनका एच सी एफ है तो चार से ये भी डिवाइड हो जाएगा, चार से ये भी, चार से ये भी, तो यहाँ पे लिखेंगे डिवाइडिंग बाय।
Dividing by minus four both sides, हम दोनों तरफ चार से डिवाइड कर दें। इसको चार से डिवाइड करेंगे, चार तिया बारह, तो चार से डिवाइड करेंगे तो प्लस का, और ये चार पंजे बीस, ये इक्वल टू में जीरो। तो x और y के बीच रिलेशन आया three x plus y minus five equal to zero. तो इस तरीके से आप यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करते हैं, तो x और y के बीच रिलेशन होगा three x plus y minus five equal to zero, जो एक इक्वेशन बन जाएगी। तो इस प्रकार आज की वीडियो में हमने 7.1 के 10 क्वेश्चनों को सॉल्व किया। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज 7.2 करेंगे। इसी प्रकार की नई वीडियो को देखते रहने के लिए इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तब तक के लिए धन्यवाद।